सो हेलो एवरीबॉडी, मेरा नाम है bharat sethi, आप देख रहे हैं चैनल saade sethi saab एंड आज मैं बात करने वाला हूं कि what is reiki attunement and how does it work. बोले तो ये जो reiki attunement है ये होती क्या है एंड ये काम कैसे करती है। वैसे तो मैं एक इन डेप्थ वीडियो reiki के बारे में बना चुका हूं, अगर आप चाहें तो इधर देख सकते हैं। इंग्लिश में वीडियो है क्योंकि इंग्लिश एक यूनिवर्सल लैंग्वेज है, तो अगर आपको हिंदी समझ नहीं आती तो इंग्लिश ज़रूर समझ आने वाली है। अब आप पूछें कि भाई मेरी क्वालिफिकेशन क्या है, मैं reiki के बारे में ऐसे बात कैसे कर सकता हूँ कि मैं भाई कुछ जानकार भी हूँ या ऐरा गैरा उठ के आ गया हूँ, तो मैं बताना चाहता हूँ नहीं, मैं एक reiki प्रैक्टिशनर हूँ एंड reiki master भी हूँ। मैंने अपनी reiki मास्टर्स का कोर्स नेचुरल हीलर एकेडमी से किया था एंड मेलिसा काउहर्स्ट मेरी गुरु रही हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि what is reiki. Simple सी भाषा में बताऊंगा, शॉर्ट में निपटाऊंगा। What is reiki? Reiki दो वर्ड में डिवाइडेड है, रे और की। रे मतलब यूनिवर्सल और की मतलब एनर्जी। तो बेसिकली reiki हो जाता है यूनिवर्सल एनर्जी। अब ये जो यूनिवर्सल एनर्जी है ये माना जाता है हम सबके अंदर है और ये हमें ही यूनिवर्स से एक तरीके से जुड़ी हुई है। तो बेसिकली मेरी एक सिंपल सी एनालॉजी थी कि ऊपर एक एनर्जी है और हमारे अंदर एनर्जी है और हम उस एनर्जी से जुड़े हुए हैं। तो हम ये सीधा साफ मान लेते हैं कि ऊपर एनर्जी को हमने नाम दे दिया ऊपर वाले का, यानी भगवान का। सो बेसिकली हमारी और उस एनर्जी से, उस ताकत से, उस ऊपर वाले से हमारी एक तार जुड़ी हुई है जिसे हमें जिंदा रखा है और जो हर चीज़ को चलाती है। तो समझ गए हम reiki क्या है। Reiki is that energy, वो यूनिवर्सल एनर्जी है जो हमारे को जोड़े हुए है। अब ये अटूनमेंट क्या होती है? तो बेसिकली माना जाता है कि कोई भी परेशानी या कोई भी दुख या कोई भी दिक्कत तब होती है जब वो हमारे ऊपर से जो एनर्जी है और हमारे एनर्जी जो एनर्जी है उसके बीच की जो तार है वो कहीं ना कहीं ढीली पड़ जाती है या फिर उसमें कुछ गड़बड़ी आ जाती है। तो अटूनमेंट का क्या क्या काम है कि अटूनमेंट होता है कि वो जो स्रोत है, वो जो मीडियम है, वो उस यूनिवर्सल एनर्जी का और आप तक का जो सोर्स है वो क्लियर करना, उसे ठीक करना, उसे वापस से एटून कर देना, वापस से उसकी फ्रीक्वेंसी ऐसी सेट कर देना कि वो जो शक्ति है वो डायरेक्ट आपसे कनेक्ट हो बिना किसी दिक्कत के, कोई इसमें दिक्कत ना है। जिसे कहते हैं अटूनमेंट reiki के भाषा में। अब ये reiki प्रैक्टिशनर का क्या काम होता है? उसका एक माध्यम बने उस लविंग केयरिंग एनर्जी को आप तक पहुंचाने का, वो काम होता है एक reiki प्रैक्टिशनर का। तो reiki प्रैक्टिशनर बेसिकली अपनी कोई एनर्जी नहीं लगाता, वो बस यूनिवर्सल एनर्जी जो होती है, जो स्रोत है एनर्जी का, उस एनर्जी को आप तक पहुंचाता है एक माध्यम बन के, बस। अब यहाँ पे काफ़ी सारी क्रिटिसिज्म आ जाती है कि बेसिकली बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म है reiki पे कि reiki असली भी है या नकली है, रियल वर्सेस फेक। कि भाई बहुत सारे लोग होते हैं कि बोल देते हैं हाँ जी हम reiki प्रैक्टिशनर हैं, हम आपको अच्छे से अट्यून करेंगे, उस लविंग एंड केयरिंग एनर्जी का माध्यम बनेंगे आप तक। लेकिन उसमें से कुछ लोगों को आता है, कुछ लोग तो ऐसे फर्जी करते, कुछ करते भी नहीं।
है ना। तो मैं कहूँगा चलो भाई अस्सी परसेंट नकली होंगे, बीस परसेंट तो असली हो सकते हैं। एंड ये भी मैं उस सेंस में कह रहा हूँ कि अगर आप Reiki पे बिलीव करते हैं, कुछ लोग बिलीव नहीं करते, कुछ लोग बिलीव करते हैं, कुछ लोग कहते हैं ये स्यूडो साइंस है, मतलब साइंस से इसका कोई रिश्ता नाता नहीं है, कुछ लोग इसे साइंस की डेफिनेशन में भी समझाना चाहते हैं। मैं कहूँगा या तो ये साइंस के बियॉन्ड है या कि साइंस की समझ से बाहर है फिलहाल, या फिर ये बिल्कुल कोई साइंस नहीं है। मैं इसको कभी भी Reiki को साइंस की नज़रिए से नहीं देखूंगा, और वो क्यों, वो मैं आपको अगले पार्ट में बताता हूँ। कुछ लोग जो हैं वो क्वांटम फिजिक्स को, कुछ लोग या Reiki गुरुज जो हैं क्वांटम फिजिक्स को Reiki से जोड़ने की कोशिश करते हैं। वो आ, आ, समझाने की कोशिश करते हैं कि Reiki कैसे वर्क करती है, लेकिन मैं कहूँगा भाई Reiki is not quantum physics और क्वांटम मैकेनिक्स नहीं। या तो जो लोग बता रहे हैं वो क्वांटम फिजिक्स या क्वांटम मैकेनिक्स नहीं जानते हैं, या फिर वो चीज़ों को ज़्यादा कॉम्प्लिकेट कर रहे हैं। मेरा फंडा है keep it simple, stupid. So basically Reiki या मेडिटेशन कैसे काम करती है समझ लेते हैं। आपको मैं बोलूं कि आप अपने जो बचपन का स्कूल है ना उसकी तरफ जाइए, उसका ध्यान ले जाइए। इंस्टेंटली जैसे ही मैंने बोला कि बचपन का स्कूल, आपका ध्यान ऑलरेडी वहीं पहुंच चुका था। अब मैं बोलता हूँ आप फिजिकली जाइए। कुछ लोगों को हो सकता है एक घंटा लगे, कुछ लोगों को दो घंटा लगे, कुछ लोगों को पैदल जा रहे हो तीन घंटे भी लग जाए आपके बचपन के स्कूल की तरफ जाने के लिए। लेकिन मेडिटेशन में क्या हुआ, बेसिकली मेडिटेशन क्या हुआ, ध्यान लगाना। तो जैसे ही मैंने बचपन का स्कूल बोला, आप सीधा ही बचपन के स्कूल पे पहुंच गए। तो that is meditation. अब लेकिन इसमें एक थोड़ा सा ट्वीक आ जाता है ये कि जब मैं आपको बचपन के स्कूल की तरफ ध्यान लगाने के लिए बोलता हूँ, आप एक तरीके से मैप या फिर एक तरीके से एक छवि सोचने लगते हैं। असलियत में मेडिटेशन क्या हो गया, आपको रियल टाइम उस स्कूल पे क्या हो रहा है वो दिखने लगेगा। And that is the top tier of meditation कि आपको रियल टाइम में आप अपने मन को, अपने ध्यान को उधर ले जा सकते हो। वो तो चलिए प्रैक्टिस के आता है, चलिए ये तो हो गई नेक्स्ट लेवल की बात। अब Reiki कैसे काम करती है? Reiki भी सिंपल मेडिटेशन के टर्म्स में काम करती है। बेसिकली मैं अपना ध्यान उस लविंग और केयरिंग एनर्जी, जो एक स्रोत है एनर्जी का, उधर ले जा रहा हूँ, एक माध्यम बन के मैं अपने रेसिपिएंट को दे रहा हूँ। तो बेसिकली मेडिटेशन में क्या हुआ, मेरा ध्यान जो है वो सीधा लविंग एंड केयरिंग एनर्जी से मैं कनेक्टेड है। और Reiki में क्या हुआ, बेसिकली एक Reiki प्रैक्टिशनर समझ लीजिए मैं एक Reiki प्रैक्टिशनर हूँ, तो मैं कोई स्रोत नहीं, सिर्फ एक माध्यम की तरह काम कर रहा हूँ उस लविंग एंड केयरिंग एनर्जी को एक रेसिपिएंट तक पहुंचाने के लिए। तो मैं हमेशा ये कहूँगा कि Reiki से बेटर है कि आप मेडिटेट खुद करें, अगर आप कर सकते हैं तो। मेडिटेट कैसे करना है? बस दिन का आधा घंटा भी अगर आप आंख बंद करके थॉटलेस होके अपने अंदर ध्यान लगाएंगे तो बेसिकली आप डायरेक्टली कनेक्ट हो रहे हैं उस लविंग एंड केयरिंग एनर्जी से। तो जो अगला पार्ट है वो मैं कहूँगा Reiki एक तरीके से ऑल्टरनेटिव मेडिसिन है। Reiki कोई इलाज या कोई क्योर नहीं है। अगर आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई दुख, कुछ भी दिक्कत है तो बेसिकली एक ऑल्टरनेटिव मेडिसिन है। ऑल्टरनेटिव मेडिसिन क्या है? आपने सुना होगा laughter is the best medicine, है ना, laughter is the best medicine. लेकिन लाफ्टर किसी चीज़ का इलाज नहीं करती है। अगर आप डिप्रेशन में हैं या फिर आपको स्ट्रेस में है या किसी आप फिजिकल पेन में भी है तो आप नॉर्मल उसका इलाज करते हो। Laughter just helps it to go through that phase. उस फेज ऑफ लाइफ से लाफ्टर आपको बाहर निकालता है, उस फेज ऑफ लाइफ से लाफ्टर आपको एंटरटेन रखता है, आपका ध्यान परेशानियों से दूर रखता है। बेसिकली सेम काम है Reiki का। Reiki is an alternative medicine. आप अपना इलाज करवाइए, आपको जो भी दिक्कत है उसका इलाज करवाइए। Reiki सिर्फ एक एड ऑन है जो आपको एक प्लस वन की तरह इस्तेमाल करना चाहिए कि एक ऑल्टरनेटिव मेडिसिन की तरह। सो, जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं, मैं कहूँगा आपको Reiki वगैरह के चक्कर में या Reiki गुरुओं के चक्कर में पड़ने की ज़रूरत नहीं है, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि वो असली हैं कि नकली हैं, बिकॉज आप मेडिटेशन खुद कर सकते हैं। एंड मेडिटेशन में आप उस डायरेक्ट लिंक पे होते हैं जो लविंग एंड केयरिंग एनर्जी होती है उसके डायरेक्ट लिंक पे हैं आप। तो मेडिटेशन करना कोई रॉकेट साइंस नहीं है, इसमें बस आंख बंद करके अगर आप ओम का उच्चारण भी करेंगे तो वो भी एक टाइप ऑफ मेडिटेशन है। अगर आप दिन में आधा एक घंटा आंख बंद करके अपने आप के माइंड को थॉटलेस कर सकते हैं, थॉट के बगैर कर सकते हैं, जो दुनिया में थॉट्स भाग रहे हैं उससे डिस्कनेक्ट कर सकते हैं, और कहते हैं ना भगवान अंदर ही है, तो बस अपना ध्यान अपने अंदर लगाना है और उसी टाइप, उसी टाइम आप उस लविंग और केयरिंग एनर्जी के डायरेक्ट कांटेक्ट में हो जाएंगे। अगर आप मेडिटेशन कर सकते हैं तो it is better than any form of Reiki. Thank you very much.